हलो बच्चो आज हम हिंदी में गोले में दियेगे अक्षरों पर एक ही मात्रा लगाकर सब्द लिखने का अभ्यास करेंगे तो चलिए सुरू करते हैं बच्चो देखो यहाँ पर लिखा है सवरा में आग मात्रा रा सवरा तो इसमें व में गोला लगा है तो हमें व में एक ही मात्रा लगाकर सब्द बनाना है तो चलिए सुरू करते हैं स व में गोला लगा है तो हमें व में एक ही मात्रा लगाएंगे और रामे आ की मात्रा रा सवे रा बच्चों देखो यहाँ पर लिखा हुआ है च त क चतक च में गोला लगा हुआ है तो हमें च में ए की मात्रा लगा कर सब्द बनाना है च च में ए की मात्रा च त क च तक बच्चों हमारा अगला सब्द है ल ला में आ की मात्रा ला ल ट न लालडन जिसमें ट में गोला लगा हुए है तो हमें ट में ए की मात्रा लगा कर हमें सब्द बनाना है ल ला में आ की मात्रा ला ल लाल ट है ट में गोला लगा हुए है तो हमें ट में ए की मात्रा लगाना है और न ल ला में आ की मात्रा ला ल ट में इसमें गोला लगा हुए है तो हमें ट में ए की मात्रा लगाया है तो क्या बन गया टे न लाल टे न अगला सब्द है बच्चो हमारा सपन जिसमें न में गोला लगा हुए है तो हमें न में ए की मात्रा लगाकर सब्द बनाना है स प न न में ए की मात्रा ने अगला सब्द है रशम जिसमें र में गोला लगा हुए है तो हमें र में ए की मात्रा लगाना है र र में ए की मात्रा रे अगला सब्द है महनत महनत जिसमें म में गोला लगा हुआ है तो हमें इसमें ए की मात्रा लगाना है म मा में ए की मात्रा में ह न त में हनत में हनत बच्चो आज हमने गोले में दिये गए अक्षरों पर एक ही मात्रा लगाने का लगा कर सब्द बनाने का अभ्यास किया है तो आप घर पर इसकी प्रेक्टिस कीजिए थैंक यू